Welcome to only IAS. आज है 13 अगस्त 2020। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर्स MCQs और देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन जो कि लोक अदालत के बारे में है। पहला स्टेटमेंट इसमें यह कहा गया है कि लोक अदालत के वर्डिक्ट के खिलाफ अपील का कोई प्रावधान नहीं होता है। दूसरा स्टेटमेंट ये बोलता है कि लोक अदालत का जो डिसीजन होता है उसे सिविल कोर्ट के वर्डिक्ट के समान माना जाता है और सभी पार्टीज के ऊपर ये बाइंडिंग होता है, मतलब आपको स्वीकार करना होगा। जो तीसरा स्टेटमेंट है वो ये कहता है कि लीगल सर्विसेज अथॉरिटीज एक्ट 1987 के तहत जो लोक अदालत है उसे एक स्टैचुरी स्टेटस दिया गया है। तो बताइए यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है और कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। अगर आपने अपना जवाब सोच लिया हो तो चलिए मैं बता देता हूं कि ये तीन के तीनों ही स्टेटमेंट जो आपके सामने लोक अदालत के बारे में हैं वो करेक्ट हैं। देखिए, न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि Delhi state legal services authority अभी उन्होंने हाल ही में ई लोक अदालत को गठित किया डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में। लोक अदालत के जो डिसीजंस होते हैं वो सभी पार्टीज के ऊपर बाइंडिंग इसलिए होते हैं क्योंकि सभी पार्टीज जब आम सहमति बना लेती हैं कि वो लोक अदालत में जाकर अपने केसेस को रिजॉल्व करना चाहते हैं, तभी ये केसेस लोक अदालत में एडमिट किए जाते हैं। तो जब आप अपनी स्वेच्छा से ही आए हैं केस को लेकर तो फिर आप उस केस के वर्डिक्ट को ना माने, इसका कोई कारण नहीं बनता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो वापस से केस फाइल नहीं कर सकते। देखिए, इसके खिलाफ अपील का कोई मैकेनिज्म नहीं है। मतलब आप ये नहीं कह सकते कि लोक अदालत ने हमारे इस केस में ये वर्डिक्ट दिया था, हम इसे अस्वीकार करते हैं और हम अपना केस आपके पास लेकर आते हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट या फिर जो भी हाई कोर्ट है वहां पर आप जाना चाह रहे हैं। ये जो प्रक्रिया है आप ऐसे नहीं फॉलो कर सकते। आपके पास अपना केस फाइल करने का अधिकार है, तो अगर आपको आपत्ति है लोक अदालत के वर्डिक्ट के ऊपर तो आपको अपना फ्रेश केस दर्ज करवाना होगा। वो अपील नहीं होगी, वो एक फ्रेश केस होगा। देखिए, जो यहां पर बात आती है कि जो पार्टीज हैं उनके ऊपर ये बाइंडिंग होता है, बाइंडिंग इसलिए होता है क्योंकि सभी लोग आम सहमति से आते हैं, इसीलिए उन्हें इसे स्वीकार करना होता है। अगर उन्होंने स्वीकार नहीं किया तो फिर लोक अदालत के फैसले का कोई मतलब नहीं रह जाता। तब जाइए और जो लीगल प्रोसेस है जो कि काफ़ी लंबा और खर्चीला होता है उसमें लग जाइए, क्योंकि लोक अदालत में पैसे खर्च नहीं होते, ये काफ़ी सस्ता प्रोसीजर है और जल्दी भी पूरा हो जाता है। हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें प्रियम्बल में जो जस्टिस है उसे सोशियो इकोनॉमिक और पॉलिटिकल लेवल पर स्टैब्लिश करने की बात की गई है। लोक अदालत इस प्रिंसिपल को फॉलो करता है। आर्टिकल 39 ए सभी को फ्री और लीगल एड की बात करता है। आर्टिकल 14 और 22 1, 21 का जो क्लॉज 1 है वो ये कहता है कि स्टेट सभी लोगों को लॉ के सामने इक्वल रखेगा। तो लोक अदालत इस दिशा में किया गया एक काम है।
इसे स्टैचुरी स्टेटस दिया गया है, that's true. इनका अवार्ड फाइनल होता है, मतलब अपील नहीं की जा सकती, अपील नहीं होती। फ्रेश केस दर्ज करना है तो वह कर लीजिए, अपील नहीं होती। लेकिन अगर कोई व्यक्ति लिटिगेशन को इनिशिएट करना चाहता है कोर्ट को अप्रोच करके, तो वो कर सकता है। फिर जो भी प्रोसीजर होगा वो उन्हें फॉलो करना पड़ेगा। कोर्ट फीस, लोक अदालत में कोई फीस नहीं ली जाती, कोई भी केस वहां पे दर्ज किया जा सकता है। अगर कोई केस कोर्ट में चल रहा है और कोर्ट से उस केस को वापस से लोक अदालत में ट्रांसफर किया गया, तो जो फीस आपने कोर्ट में दी है, अगर आपका केस लोक अदालत में क्लियर हो जाता है तो ये फीस भी आपको रिटर्न कर दी जाएगी। लेकिन ऐसा केस जिसमें आम सहमति के ऊपर फैसले बनने की अनुमति ना हो, ऐसे केसेस को लोक अदालत में नहीं ले जाया जा सकता। मतलब कोई गंभीर अपराध लोक अदालत में नहीं जाएगा, क्योंकि यहां पर आम सहमति से निर्णय लिए जाते हैं, एमिकेबली डिसीजन को लेने का प्रयास किया जाता है। जो अगला प्रश्न है उसमें यह पूछा गया है आपसे कि जो गोवालिया टैंक मैदान है मुंबई का, क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान वहां पर इंडियन फ्लैग किसने होस्ट किया था, किसने फहराया था। ऑप्शंस हैं सरोजिनी नायडू, अरुणा आसफ अली, एनी बेसेंट या फिर उषा मेहता। अपना जवाब चूज करिए। अगर आपने अपना सही जवाब सोच लिया हो तो चलिए मैं बता देता हूं, 20 का करेक्ट आंसर है अरुणा आसफ अली जी ने क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान यहां पर जो फ्लैग है, इंडियन फ्लैग है, उसे होस्ट किया था, होस्ट किया था, फहराया था। 8 अगस्त के दिन अगस्त क्रांति दिन मनाया जाता है। जो अरुणा आसफ अली जी हैं उन्हें ही पॉपुलरली ग्रैंड ओल्ड लेडी के नाम से भी जाना जाता है। कुछ और भी फीमेल एक्टिविस्ट रही थी फ्रीडम मूवमेंट के दौरान, लाइक उषा मेहता, जिन्होंने अंडरग्राउंड रेडियो स्टेशन चलाया था। जो क्विट इंडिया मूवमेंट है वो अभी ऑब्जर्व किया गया seventy eighth anniversary, that's why ये टॉपिक न्यूज़ में था। क्विट इंडिया मूवमेंट लॉन्च किया गया था because second world war जब स्टार्ट हुआ तो जापान ब्रिटेन के खिलाफ लड़ रहा था और वो साउथ ईस्ट एशिया में जो ब्रिटेन की टेरिटरी थी उस पर हमला कर रहे थे। ब्रिटेन ने अपनी साउथ ईस्ट इंडिया की टेरिटरी को, south east Asia not India, की टेरिटरी को छोड़ भी दिया था, जिससे वहां के लोगों के ऊपर काफी एट्रोसिटीज की जा रही थी जापान की फोर्सेस के द्वारा। गांधी जी को ऐसा लगता था कि अगर ब्रिटिशर्स को यहां से निकाल दिया जाए तो जापानी भारत में आए, इसका कोई कारण नहीं बनता। इसीलिए उन्होंने क्विट इंडिया मूवमेंट लॉन्च किया कि अंग्रेजों को भारत के बाहर खदेड़ देना है, और इसके लिए उन्होंने डू और डाई का नारा भी दिया था कि इस बार अब तो करना है या फिर मर जाना है, क्योंकि अब ये फाइनल डिसीजन होगा कि अंग्रेजों को बाहर भेजा ही जाए। जो अगला प्रश्न है उस पर हम आएंगे, लेकिन उसके पहले मैं एक मिस्टेक करेक्ट करना चाहूंगा। कल तीसरे नंबर पर यह क्वेश्चन आपके सामने था और मैंने आपको यह बता दिया था कि जो वैशाली है वो गौतम बुद्ध से नहीं जुड़ा हुआ है। ये एक गलती थी जिसके लिए मैं माफी चाहता हूं। रिकॉर्ड्स के मुताबिक बुद्धा ने 3 बार वैशाली को विजिट किया था और अपना लास्ट सरमन भी यहीं पर दिया था। इस लिहाज से जो सही जवाब निकलेगा वो डी निकलेगा, ठीक है। तो अगर आपने इसकी वजह से अपना आंसर गलत किया था तो आप अपना स्कोर 1 ऐड कर सकते हैं।
जो अगला प्रश्न है वो रीजनल रूरल बैंक के बारे में है। पहला स्टेटमेंट यह है कि जो आरआरबी है उसे पूरी तरीके से सेंट्रल गवर्नमेंट ओन करती है। दूसरा स्टेटमेंट यह है कि जो आरआरबी होती है वो मनरेगा के वेजेस को डिसबर्स करती है, बांटती है। और तीसरा, आरआरबी जो होता है रीजनल रूरल बैंक, वो अर्बन एरियाज में भी अपने ऑपरेशंस चला सकता है। अगर आपने अपना जवाब सोच लिया हो तो चलिए बात करते हैं। थोड़ा सा एलिमिनेशन यहां वर्क कर सकता है। यहां पर कहा गया है कि यह पूरी तरीके से सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ओन की जाती है। जब भी कहीं एब्सोल्यूट टर्म आ जाए, एंटायरली, होली, कंप्लीटली या ओनली, ऑल, तो आप कॉन्शियस हो जाइए। ऐसे स्टेटमेंट्स के गलत होने की संभावना ज़्यादा रहती है। तो मतलब ये मैं स्टेटमेंट डाउट में डाल सकता हूँ। दूसरा ये है कि आरआरबी जो होते हैं वो मनरेगा के वेजेस को डिसबर्स करते हैं। रीजनल रूरल बैंक गांव का बैंक है तो मनरेगा वेजेस को डिसबर्स कर सकता है। सामान्य समझ से ये स्टेटमेंट सही लगेगा, तो चलिए इसे सही मान लेते हैं। तो अगर हमने इसे सही मान लिया मनरेगा वाले को, तो दो हमें चाहिए। अगर हमें दो चाहिए तो जो ना, दो जहां पर नहीं है वो काट दीजिए, मतलब सी तो निकल गया, इन तीनों में से एक है। अब चूंकि ये तीसरे वाले को मान लीजिए, तीसरे वाले में डाउट है, आरआरबी जो है वो रूरल बैंक है तो अर्बन एरिया में ऑपरेशन कैसे चलाएगा, तो इस स्टेटमेंट को हम एंटायरली के बेसिस पे गलत मानते हैं। मतलब अगर हमने इसे गलत काटा तो हम एक क्रॉस कर सकते हैं, एक यहाँ पर भी है, हमने क्रॉस कर दिया, फिफ्टी फिफ्टी का केस आ गया, या तो ये होगा या तो ये होगा। अब दो में से एक क्लिक करेंगे, बिल्कुल नहीं पता है तो बी वैसे इसका सही जवाब है। तीसरा वाला सही स्टेटमेंट है, डाउट वाला लग रहा था बट आरआरबीज को अलाउ किया जाता है कि वो अर्बन एरियाज में भी अपने ऑपरेशंस चला सकते हैं। ये पूरी तरीके से सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ओन नहीं होता, इसमें 50% स्टेक्स जो होते हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट के होते हैं, जबकि 35% स्टेक स्पॉन्सर बैंक का होता है और 15% स्टेक स्टेट गवर्नमेंट का होता है। न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि cabinet committee on economic affairs ने, जिसके चेयरपर्सन प्राइम मिनिस्टर होते हैं, उन्होंने अभी आरआरबीज के रिकैपिटलाइजेशन की बात करी। ये शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स होते हैं जो कि डिफरेंट स्टेट्स में वर्क करते हैं। इन्हें नरसिम्हन कमेटी की रिकमेंडेशन पे स्टैब्लिश किया गया था। जो अगला प्रश्न है, यहाँ पर आपसे ये कहा गया है कि साइंटिस्ट ने अभी 140 रेयर स्पीसीज बटरफ्लाइज की आइडेंटिफाई करी हैं, जिनमें से 77 न्यू हैं। इन्हें 125 साल के गैप पर लोकेट किया गया है मैथरन में। तो बताइए कहाँ पर लोकेट किया गया है? यहाँ पर चार ऑप्शंस हैं, eastern Ghat range, Himalayan range, western Ghat range या फिर अरावली रेंज। बताइए कौन सा है सही जवाब? जो इसका सही जवाब है वो वेस्टर्न घाट रेंज है। वेस्टर्न घाट में इन स्पीसीज को आइडेंटिफाई किया गया है Bombay natural history history society के द्वारा 125 साल के बाद। इन्हें नाइनटीन एटीन नाइंटी फोर में पहली बार आइडेंटिफाई किया गया था। जो मैथरन होता है वो पहाड़ की ऊंचाई पर जो इको सेंसिटिव रीजन होता है, फॉरेस्ट एरिया होता है, उसे कहा जाता है। यहाँ पर जिसकी हम बात कर रहे हैं ये मेट्रोपॉलिटन रीजन जो वेस्टर्न घाट में मुंबई में है, वहां पर लोकेटेड एक हिल स्टेशन है।
जो अगला प्रश्न है वो ई संजीवनी टेलीमेडिसिन प्लेटफॉर्म के बारे में है। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि platform independent browser based application है जो कि डॉक्टर टू डॉक्टर और patient to doctor tele consultation करवा लेगा। मतलब आप फोन के जरिए कंसल्टेशन कर सकते हैं डॉक्टर से और डॉक्टर्स भी आपस में बातचीत कर सकते हैं। दूसरा ये है कि एप्लीकेशन इनवाइट सिस्टम पे वर्क करता है। जैसे अगर आजकल जूम एप्लीकेशन काफ़ी फेमस है तो वहाँ पर आप किसी को इनवाइट करते हैं, फिर वो आपके पास आकर आपसे कॉन्टैक्ट करता है, तो ये एप्लीकेशन भी वैसे ही वर्क करता है। मतलब आप सामने वाले को इनवाइट करेंगे तो वो आएगा, तो जो ओरिजिनल एप्लीकेंट है ये सर्विस उसी तक रिस्ट्रिक्ट हो जाएगी। जो तीसरा स्टेटमेंट है वो ये है कि ये हेल्थ केयर सर्विसेज को इक्विटेबल बनाएगा और सभी लोग जो आइसोलेटेड हैं वो लोग भी रूरल एरियाज के ऐसी सर्विसेज को एक्सेस कर पाएंगे। कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा गलत है? यहाँ पर सही जवाब डी है। तीन के तीनों ही स्टेटमेंट जो यहाँ पर दिए गए हैं वो सही है। 1.5 लाख टेली कंसल्टेशंस अभी कंप्लीट हो चुके हैं इस संजीवनी पर, इसीलिए टॉपिक जो है वो न्यूज़ में था। ये प्लेटफॉर्म काफ़ी यूज़र फ्रेंडली है और इसे आसानी से एक्सेस किया जा सकता है। जो अगला प्रश्न है वो फार्म्स ऐप के बारे में है। कौन सा स्टेटमेंट फार्म्स ऐप की डिटेल्स को बेस्ट मैनर में डिस्क्राइब करता है? चार ऑप्शंस हैं। ये एक ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, लेटेस्ट एग्रीकल्चर एडवाइसेस देता है, या फिर लेटेस्ट मंडी प्राइसेस, वेरियस फार्मिंग टिप्स हम इस एप्लीकेशन की मदद से अवेल कर सकते हैं। दूसरा डिस्क्रिप्शन है कि एक प्रकार की चैट सर्विस है जो फार्मर्स की क्वेरीज को रिजॉल्व करता है, जहां पर वो अपनी इन्फेक्टेड क्रॉप्स की इमेजेस वगैरह भी अपलोड कर सकते हैं। तीसरा स्टेटमेंट ये है कि इसके जरिए स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स जो हैं वो रेंटल बेसिस पे मशीन्स हायर कर सकते हैं, ऐसी मशीन्स जो महंगी हैं वो खरीद नहीं सकते। और चौथा ये है कि ये गवर्नमेंट की स्कीम्स जो हैं किसानों से रिलेटेड उनकी इंफॉर्मेशन उन तक पहुंचाता है, रूरल पीपल और गवर्नमेंट के बीच में जो गैप है उसे फुलफिल करता है। कौन सा स्टेटमेंट सही है बताइए, कौन सी इंफॉर्मेशन आपको सही लग रही है फार्म्स ऐप के बारे में? अगर आपने सही जवाब सोच लिया हो तो सी इसका करेक्ट आंसर है। इस प्लेटफॉर्म की मदद से जो किसान हैं स्मॉल और मार्जिनल, वो बड़ी मशीन्स को हायर कर सकते हैं जो वो खरीद नहीं सकते, जिससे उनकी जो खेती है वो थोड़ी बेहतर हो जाएगी, वो आसानी से मशीन्स का इस्तेमाल कर पाएंगे। अगला प्रश्न इंडस वाटर ट्रीटी के बारे में है। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि ये वाटर डिस्ट्रीब्यूशन ट्रीटी है जिसे 1960 में साइन किया गया था इंडिया पाकिस्तान के बीच में, ब्रोकर किया था यूनाइटेड नेशंस ने। दूसरा स्टेटमेंट है कि कंट्रोल जो है इसमें पानी का, जो वेस्टर्न रिवर्स हैं लाइक इंडस, झेलम और चिनाब, उसमें इंडिया को कंट्रोल दिया गया है। कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा गलत है? अगर आपने अपना जवाब सोच लिया हो तो चलिए बात करते हैं। देखिए, पहले स्टेटमेंट की अगर आपको मान लेते हैं इस टॉपिक के बारे में नहीं पता है तब की बात करते हैं, तो पहला स्टेटमेंट आपको सही लग सकता है कि यूनाइटेड नेशंस ब्रोकर कर सकता है इंडिया पाकिस्तान के बीच की किसी ट्रीटी को, लेकिन दूसरे स्टेटमेंट को आप आसानी से लॉजिक लगा के पता कर सकते हैं कि ये तो गलत होगा।
क्योंकि वेस्ट में पाकिस्तान है ना, और इंडिया तो अगर आप इंडस रिवर को देखेंगे तो उसके ईस्ट में है, तो बहुत ही स्वाभाविक सी बात है कि इंडिया को ईस्टर्न पार्ट मिलेगा ना कि वेस्टर्न पार्ट। तो वेस्ट के बेसिस पे आप इसे गलत कर सकते हैं कि इंडस झेलम चिनाब का जो पानी है वो तो पाकिस्तान को मिलना चाहिए ना कि इंडिया को। वैसे पहला स्टेटमेंट भी गलत है क्योंकि इसे वर्ल्ड बैंक ने ब्रोकर किया था ना कि यूनाइटेड नेशंस ने। तो डी इसका सही जवाब होगा, neither one nor two. India को तीन जो नदियां मिली हैं वो हैं रावी, ब्यास, सतलुज, ठीक है। बाकी इंडस झेलम चिनाब पाकिस्तान को दिया गया है, वर्ल्ड बैंक ने इसे ब्रोकर किया था 1960 में। जो अगला प्रश्न है वो एस एम ए एम के बारे में है। अभी इस स्कीम के तहत 553 करोड़ रुपीस रिलीज किए गए हैं यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा स्टेट्स के लिए। किस से संबंधित ये स्कीम है? Roads and highway sector, automotive component manufacturers, agriculture sector या फिर डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग? बताइए। सही जवाब एस एम ए एम किससे जुड़ा हुआ है ये? अगर सही जवाब आपने सोच लिया हो तो बात करते हैं। सी इसका करेक्ट आंसर है। एग्रीकल्चर सेक्टर से जुड़ी हुई ये स्कीम है, इसी के तहत पाँच सौ तिरपन करोड़ रुपीस अभी स्टेट्स को दिए जा रहे हैं। इसका फुल फॉर्म है sub mission on agriculture mechanisation. 2014 में सरकार ने ये मैकेनिज्म ऑप्ट किया था, इनिशिएटिव लिया था कि मशीन्स का इस्तेमाल किसान करें ताकि जो खेती है उसकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाया जा सके। तो उसी के तहत ये पैसे जो फंड हैं वो रिलीज किया गया है। अगला प्रश्न मैपिंग पर है। पहला स्टेटमेंट यह है कि Loktak lake largest fresh water lake है नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया की और अपनी फुमडिस के लिए जाना जाता है जो इस लेक में तैरते रहते हैं। दूसरा स्टेटमेंट यह है कि पुलिकट लेक, जिसे आप पुलिकट लगून भी बोल सकते हैं, ये लॉन्गेस्ट लेक है इंडिया का और लार्जेस्ट लेक है स्टेट ऑफ केरला में। तीसरा है कि जो वेम्बनाड लेक है वो second largest brackish water lake है इंडिया में चिल्का लेक के बाद। बताइए कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा गलत है? अगर आपने अपना सही जवाब सोच लिया हो तो यहां पर केवल पहला स्टेटमेंट ही करेक्ट है, दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। ये गलत क्यों है? इसका सिंपल सा जवाब यह है कि इनके एक्सप्लेनेशन को रिप्लेस किया गया है। पुलिकट लेक के बारे में ये बात है और वेम्बनाड लेक के बारे में ये बात है। इसी आधार पर ये दोनों स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो जाते हैं। जो लोकटक लेक है वो मणिपुर में है, जो पुलिकट लेक है वो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बॉर्डर पे मिलेगा और जो वेम्बनाड लेक है वो केरला में है। लोकेशन आप मैप में भी देख सकते हैं। यहां पर देखिए लोकटक लेक है, ये है वेम्बनाड लेक और इस मैप में देखिए पुलिकट लेक को दिखाया गया है आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बिल्कुल बॉर्डर पर। वैसे पड़ता ही आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे ये पूछता है कि इनमें से कौन सा एशिया का largest fresh water oxbow lake है? डल लेक, चंद्रताल, कनवार लेक या फिर व्यंथाल लेक? सही जवाब बताइए। सही जवाब इसका सी है। हम बात कर रहे हैं कनवार लेक के बारे में। कनवार लेक जो कि बिहार के बेगूसराय में है, ये largest fresh water oxbow lake है। ऑक्सबो लेक तब बनते हैं जब कोई रिवर मिनेंड्रिंग करती है। जैसे मान लीजिए ये रिवर मिनेंड्रिंग कर रही है, ऐसे ऐसे सर्पीलाकार में घूम के जा रही है और कुछ समय बाद ये जो अपना फ्लो है उसे स्ट्रेट कर ले, मतलब रिवर वापस से ऐसे फ्लो करने लग जाए, तो ये जो हिस्सा है वो नदी से कटकर अलग हो जाए। तो यहाँ पर देखिए एक यू शेप बन जाएगा और ये एक प्रकार की लेक बन जाएगी। ऐसी ही लेक को ऑक्सबो लेक कहा जाता है। कोर्सेस अवेलेबल हैं ओनली I S P dedicated prelims programme, P S I R sociology option, आप इन्हें एक्सेस कर सकते हैं video dot only I S dot in पे जाके। कल के मैपिंग के पार्ट में डेजर्ट तैयार कर लीजिएगा, डेजर्ट्स पे आपसे क्वेश्चन पूछेंगे। अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.